हेलो दोस्तों नमस्कार मैं देव साहरानी और आपका स्वागत है देव जी टेकनिकल चेनल में दोस्तों वाट्सअप में एक बहुत ही कमाल का फीचर है कि हम भेज़े हुए मेसेज को डिलीट कर सकते हैं दोनों साइट से मतलब हम जिसको भेजते हैं वहाँ से भी हम मैसेज को डिलीट कर सकते हैं लेकिन दोस्तों कभी-कभी जो है इसका लोग गलत इस्तमाल भी कर देते हैं होता क्या कि कभी-कभी important मैसेज को भी भेज कर लोग डिलीट कर देते हैं या कुछ जो है ऐसी चीजों को बेजते हैं जो कि हम देखी नहीं पाते हैं और वो जो बेजने के बाद तुरण डेलिट हो जाता है तो दोस्तो ऐसे मेसेज को आप कैसे रीट करेंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे बताने वालाओ जिसकी मतल से आप जो बहुत ही आसानी से WhatsApp पर डिलीट हुए मैसेज को बहुत ही इजली रीट कर पाएंगे तो चली वीडियो को सुरू करते हैं आयोग किया जो है एमेजिंग ट्रीक WhatsApp की जो है आपको पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों साथ जरूर सेर कीजिगा तो चली शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू हो उससे पहले जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस लाल कलर के बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सबसे लेटेश टेकनलोजी वीडियो देखने के लिए इस घंटे को जरूर दबाईए दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये ट्रिक जो है सिर्फ Android उजर के लिए है इसको कैसे जो है रीट करेंगे दोस्तो वाट्सप से डिलीट हुए मैसेज को रीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी स्मार्टफोन में प्लेश टॉर को पेन करकर एक एप्लिकेशन को डाउनलोड करना है प्लेश टॉर पर इसके और 4.9 MB की फाइल है और साथी में 3 प्लस प्लस रेटेड है और 10 प्लस मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड किया है तो चली इस application को अपने phone में download करते हैं, इसके आगे का process जो है इसको download करने के बाद आपको बताते हैं, तो यहाँ पर install बटन पे click करते हैं, click करते हैं तो यह application जो हमारे phone में install होना ready हो गई है, उसके बाद दोस्तो मैं आपको बताऊंगा कि आप जो इसका इस्तमाल कैसे करेंग और WhatsApp पर delete message को कैसे read करेंगे इस application की मदद से, तो दोस्तो WhatsApp remote plus application हमारे phone में install हो चुका है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर open बटन आ चुका है, चली इसको open करते हैं और step by step आपको बताते हैं, कि आप जो है इसमें कैसे setting करके WhatsApp से delete message को read कर पाएंगे, तो open करते हैं इस application को, ज नीचे आपको we care about your privacy and data security, मतलब यह हमारे privacy और data security का care करते हैं, तो यह काफी अच्छी बात है, और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे दो तरह के option मिलेंगे, close application और accept button, तो आपको accept button पे click करना है, जिसे दोस्तों आप accept button पे click करेंगे, attention का एक notice आप यहाँ पर देख सकते हैं we need to enable access notifications, so what WhatsApp remote can work, do you want to do it now, तो आपको इसको ask कर दिना है, जिसे दोस्तों आप आपको एस कर देंगे, यहाँ पर आपको notification access करने का option आ जाएगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि WhatsApp remote plus application आपको दिखाई देगा, आपको इसको notification access करने का permission allow कर दिना है, तो यहाँ पर आपक क्लिक करके allow WhatsApp remote plus को आपको यहाँ पर allow कर दिना है, जिसे दोस्तों आप allow करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि WhatsApp remote plus application का notification access जो इनेबल हो चुका है, अब चलिए यहाँ से बाहर आजाते हैं, जिसे दोस्तों आप notification access की setting से बाहर आएंगे, आपके screen पर select your apps का option आ जाएगा अब आप किस application के notification को read करना चाते हैं, आपको उस application को select कर लेना है, तो दोस्तों हमको WhatsApp पर delete होए message को read करना है, तो हम यहाँ पर WhatsApp को select कर लेते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि WhatsApp और WhatsApp बिजनेश जो आपको उपर ही दिखाई देगा, आपको इन दोनों application को select कर लेना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर next पे click करना है जैसे दोस्तों आप next बटन में click करेंगे आपके screen पर एक message आजागा do you want to detect and save deleted file मतलब दोस्तों whatsapp पर delete हुए file को अगर आप अपने gallery में save करना चाहते हैं तो आपके यहाँ पर as save files के उपर click करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि detected, whatsapp, whatsapp business जो भी application आप यहाँ पर select किये रहेंगे आपको यहाँ पर उपर show होंगी तो दोस्तों अप कोई भी अगर आपको whatsapp पर कोई भी message करकर तुरांत उसको delete कर देता है जिसको कि आप read नहीं कर पाते हैं तो वो सारा message जो है आपको यहाँ पर show होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि detected आपका जो भी file अगर delete हुआ रहेगा जो भी file है detect किया रहेगा वो file आपको यहाँ पर show होगा और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उपर जो option दिखाए दरे हैं message जो भी रहेगा वो आपको यहाँ पर show होगा और यहाँ पर दोस्तों आपको अगर कोई भी message यहाँ से delete करना है तो आपको यहाँ पर delete button दिखाए देगा आप जो इसको empty या erase कर सकते हैं और उसके बगल में दोस्तों आपको एक files का option दिखाए दे रहा है अगर आप यहाँ प सबसे पहले मैं आपको अपने personal WhatsApp से अपने WhatsApp business पर एक message करकर उसको delete करकर आपको दिखाऊंगा कि WhatsApp Premium Plus application की मदद से आप delete message को कैसे देख पाएंगे तो चली WhatsApp को open करते हैं और आपको दिखाते हैं कि आप delete message को कैसे read कर पाएंगे तो मैं यहाँ पर पर personal WhatsApp के message को अपने WhatsApp business के account पे उसको delete करता हूँ तो मेरा WhatsApp business का number यह है तो मैं यहाँ पर high send करकर दिखाता हूँ आपको तो मैंने यहाँ पर high send कर दिया और मेरा message आप यहाँ पर देख सकते हैं कि देवजी technical name से मेरे WhatsApp business account पे आ चुका है अब यहाँ से मैं इस message को click करता हूँ और यहाँ पर delete option पे click करके delete for everyone पे click कर देता हूँ ताकि यह message जो है दोनों side से delete हो जाए तो दोस्तों मेरा WhatsApp का message जो है मैंने delete कर दिया है अब मैं आपको अपना WhatsApp business का account open करकर दिखाता हूँ कि मेरा वहाँ पर message आया है कि नहीं तो चलिए WhatsApp business account को open कर लेते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि WhatsApp WhatsApp business account में जो है मेरा message आया है लेकिन यहाँ पर this message was deleted मतलब मैंने message को भेज कर आपको delete करके दिखाया था तो यहाँ पर message delete हो चुका है तो हमको कैसे पता चलेगा कि जो message आया था वो क्या था तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर notification में जाना है तो आप यहाँ पर देखे account में जो है हमने हाई send किया था अपने पर्सनल एकाउंट से अपने business account पर तो यहाँ पर मेरा message हो रहा है तो दोस्तों detected में आपको सारे message दिखाया देंगे जो भी आपको WhatsApp पर मिलते हैं और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं तो आप यहाँ आपको WhatsApp बिजनेस पर message मिलेगा वो आपको यहाँ पर show होगा तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से WhatsApp पर delete message को read कर सकते हैं और दोस्तों वीडियो के लाश्ट में आपको बता दूँ कि अगर आप इस application का इस्तमाल करते हैं तो आपको इस application की थूँए add भी show किये जाएंग अगर आप free में इस्तमाल नहीं करना चाते हैं तो आप यहाँ पर 100 रुपे देकर add को हटा सकते हैं और add उसके बाद 100 नहीं की जाएगी और WhatsApp पर कोई file बेचकर उसको delete कर दिया जाता है तो भी आप WhatsApp remote plus application की मदद से उस file को देख पाएंगे दोस्तों उमीद है कि यह वीडिय नहीं तर तगले जहीं बादे मातरा